बहुत गर्दी है भाई, बहुत गर्दी। खाने की बहुत दिक्कत है यहाँ पे। कौन सी पता नहीं कौन सी कंपनी की बोतल, पानी की बोतल बेची जा रही है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ इस वक्त दादर रेलवे स्टेशन पे और आज की जो हमारी जर्नी होने वाली है वो होगी devgiri express में, जो कि marathwada ki shaan है। ये ट्रेन चलती है रोज़ाना मुंबई CSMT से लेके सिकंदराबाद तक और इसके टोटल हॉल्ट्स की मैं बात करूँ तो टोटल 28 हॉल्ट है और जिसे हम पूरा करने वाले हैं 17 घंटे 20 मिनट में। और किलोमीटर की बात करूँ तो वो है लगभग अराउंड 880 किलोमीटर। वैसे हमारी ट्रेन का यहाँ पहुँचने का, दादर पे पहुँचने का जो टाइम है वो है 8:42 और फिलहाल वक्त हो रहा है सॉरी 9:42 और अभी हो रहा है 9:46। Let's see, देखते हैं कब आती है हमारी ट्रेन। ये CSMT से जो शुरू होती है वो होती है 9:25 पर, वहाँ से शुरू होती है। तो फाइनली हमारी ट्रेन आ गई है 9:53 पे, WDP 4D के साथ में आई है। वाह, आवाज़ है भाई, आवाज़, EMD लोगों का आवाज़। वैसे ये ट्रेन का टाइम मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से निकलने का जो टाइम है वो है 9:25 और यहाँ पर पहुँचने का जो टाइम है वो है 9:42 और अभी वक्त हो रहा है 9:56। हमारी ट्रेन ऑलरेडी लेट है। Let's see कब यहाँ से निकलती है। ये 2 मिनट के हॉल्ट के बाद हमारी ट्रेन दादर से डिपार्चर ले ली और हमारी एक और जर्नी की शुरुआत हो चुकी है।
Shivaji Maharaj terminus को जाने वाली ट्रेन नंबर 8 देरी से आने की संभावना है।
तो ये है दादर सेंट्रल स्टेशन और इसमें दादर वेस्टर्न भी है जो कि आता है थोड़ा वो साइड में आता है।
कल्याण जाने वाली 133 लोकल 5 देरी से आने की संभावना है।
यहाँ आज हम ट्रैवल कर रहे हैं थर्ड AC में और हमारा सीट नंबर है 21 जो कि है मिडल सीट, वहाँ की सीट है मिडल की। फ़िलहाल ये जगह खाली थी तो मैं इधर बैठा हूँ। हमारी सीट है वहाँ मिडल, सॉरी यहाँ पर मिडल है।
सो अगर इंटीरियर की बात करूँ तो काफ़ी साफ़ सुथरी ट्रेन है। ये देखिए नीचे देखो एकदम क्लीन है। हाँ ये देखो अच्छा लगा देख के। और कोचेस भी नए कोच है, हर सीट पे चार्जिंग पॉइंट है, यहाँ पर भी है और यहाँ भी अपर वालों के लिए भी यही है, मिडल वालों के लिए भी यही है, लोअर वालों के लिए यहाँ पर चार्जिंग पॉइंट है। इसके अलावा यहाँ पर पिलो वगैरह दिया है। ये मेरा है, मेरी मिडल सीट 21, बाद में खोलेंगे, अभी फ़िलहाल यहाँ पर कोई नहीं है, शायद आगे कोई आ जाएगा। सो इस ट्रेन के बारे में पूरी जानकारी मैं आप लोगों को दूंगा, बने रहना अंत तक इस वीडियो में, आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा। पूरा डीजल रूट है, आगे बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग जर्नी होने वाली है। marathwada ki shaan जो है भाई। फ़िलहाल हमारी ट्रेन खड़ी है दादर पे और इतने सारे पब्लिक चढ़ रही है यहाँ से कि मुझे नीचे उतर के ब्लॉग करने का टाइम भी नहीं मिल रहा है। और 2 मिनट का हार्डली हॉल्ट है। वहाँ पर आई है शिरडी वंदे भारत एक्सप्रेस, मुझे वही दिखाना था उतर के, बट मैं नहीं दिखा पाया। और देखो ट्रेन चल रही और अभी तक लोग चढ़ ही रहे। देखिए वो रही शिरडी से CSMT तक आने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस। बहुत गर्दी है भाई, बहुत गर्दी। 2 मिनट के हॉल्ट के बाद हमारी ट्रेन यहाँ से डिपार्चर ले रही है। सामने खड़ी है वंदे भारत, शिरडी वंदे भारत एक्सप्रेस। इसमें भी हमने जर्नी किया है, इसका भी व्लॉग हमारे चैनल पर लाइव ऑलरेडी हो चुका है।
मैं चला जाता हूँ क्लिनिक, उसको लेके मैं जाता हूँ, मैं जा रहा हूँ, ठीक है।
सो वक्त से 20 मिनट की देरी से हम पहुंच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन कल्याण जंक्शन पे। यहाँ पर हमारा हार्डली 2 मिनट का हॉल्ट है। ये रहा कल्याण स्टेशन। मुंबई में ज़बरदस्त बारिश हो रही है, इस वक्त भी काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है। और ये रहा हमारा कोच, नया नया कोच है। ये लोग अभी भी भागम भागी कर रहे हैं अपने कोच के लिए, सब जनरल पे भाग रहे। हम जा रहे हैं सिकंदराबाद और सामने भी एक ट्रेन आ गई है जो जा रही है हैदराबाद हुसैन सागर एक्सप्रेस। इसका भी LHB coach लग गया है। जब मैंने इस ट्रेन में ट्रैवल किया था तभी ICF coach था। इसका वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है अपने चैनल पे। 2 मिनट के हॉल्ट के बाद हमारी ट्रेन कल्याण से डिपार्चर ले रही है। अब वो जो हुसैन सागर एक्सप्रेस है वो हैदराबाद पहुंचेगी दोपहर में 12 बजे के करीब और हम पहुंचेंगे सिकंदराबाद लगभग 3 बजे के करीब। तो ऑलमोस्ट 3 घंटे का फ़र्क है दोनों ट्रेन में हैदराबाद पहुंचने का। वो भी वहाँ से निकल चुकी है और हम भी यहाँ से निकल चुके हैं।
दो हैदराबाद की ट्रेन एक साथ निकल रही है कल्याण से, पैरेलल रेस हो रही है। क्या नज़ारा है यार, दोनों ट्रेन हैदराबाद जा रही है और दोनों ट्रेन एक साथ चल रही है। बस दोनों का रूट अलग है, बस ये एक फ़र्क है। हम थोड़ा लॉन्ग कट जाने वाले। उस ट्रेन का ब्लॉग ऑलरेडी है, इस ट्रेन का अब बन रहा है। तो वो जा रही है करजत साइड से और हम जाएंगे कसारा वाले रूट से। तो यहाँ से अभी रूट अलग हो गया, वो चले गई करजत वाले रूट पे और हम आ गए कसारा वाले रूट पे। यहाँ से हमारा रूट चेंज हो गया। सो अभी जो हमारा अगला स्टेशन है वो है कसारा और वहाँ पर हमारा अराइवल है 11:45 का, बट ऑलरेडी यहाँ पर 11:27 हो गया और अभी हमारी ट्रेन चल रही है आधा घंटा डिले। अरे भाई दरवाज़ा खुल रहा है, दरवाज़ा बंद कर दूँ पहले। तो आधा घंटा डिले चल रही, तो अब हमारा कसारा जो हॉल्ट होगा वो होगा लगभग 12:30 के करीब, 12:15 12:30 के करीब। सो लीजिए, वक्त से आधे घंटे की देरी से हम पहुंच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन कसारा पे। यहाँ पर हमारा पहुंचने का टाइम था 11:45 का और अभी हम पहुंचे हैं 12:11, लगभग आधा घंटे की देरी से हम पहुंचे। यहाँ पर हमारी ट्रेन का 2 मिनट का हॉल्ट है। अब यहाँ पर पीछे बैंकर्स लगेंगे क्योंकि आगे का घाट सेक्शन है तो वो घाट सेक्शन पार करेंगे। अगला स्टेशन जो है वो इगतपुरी आएगा। अब मैं सोच रहा हूँ जाके सो जाऊँगा because अब आ रही है ज़बरदस्त नींद। ये रहा हमारा कसारा स्टेशन। तो चलिए अभी कसारा का आप डिपार्चर एंजॉय कीजिए और उसके बाद हम मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे मॉर्निंग में। नेक्स्ट डे क्या, नेक्स्ट डे तो ऑलमोस्ट नेक्स्ट डे तो लग ही गया है हमारा। चलिए।
सो निर्धारित समय से 45 मिनट की देरी से हम पहुंच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन Manmad पे। यहाँ पर हमारा अराइवल था 2:15 का और अभी वक्त हो रहा है लगभग रात के 3 बज रहे हैं। हम 3 बजे पहुँचे हैं Manmad स्टेशन। चलिए 2 मिनट के हॉल्ट के बाद हमारी ट्रेन यहाँ से निकल रही है Manmad से। वहाँ पर विसल भी हो गया और लाइट भी दे दिया सिग्नल। सो निर्धारित समय से आधे घंटे की देरी से हम पहुँच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन Aurangabad पे। यहाँ पर हमारा पहुँचने का वक्त था 4:15 और अभी हो रहे हैं 4:50, लगभग 35 मिनट डिले है हमारी train. So on an average ये ट्रेन डिले ही चलती है। नंबर ऑफ़ प्लेटफॉर्म की बात करूँ तो टोटल 5 प्लेटफॉर्म है और ये आता है Nanded डिवीज़न के अंदर और इसे मैनेज करता है साउथ सेंट्रल रेलवे जोन। 2 मिनट के हॉल्ट के बाद हमारी ट्रेन Aurangabad से डिपार्चर ले रही है। 4:58, सुबह के 5 बजने वाले हैं। भाई पूरी रात सोए नहीं है आज।
तो लीजिए, वक्त से 1 घंटे की देरी से हम पहुंच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन Jalna में। यहाँ पर हमारा पहुंचने का जो टाइम था वो था 5:13 और अभी हो रहे हैं 6:12। हम लोग एग्जैक्टली 1 घंटा डिले चल रहे हैं। तो फाइनली सुबह हो गई है, अभी अच्छा लग रहा है ज़रा। अब कुछ बाहर का मैं शूट कर पाऊँगा। जब से अंदर ही बैठा था, रात में कुछ शूट नहीं कर सकता था। अच्छा लग रहा है लेकिन सुबह सुबह फ्रेश 6 बजे के टाइम पे। अभी बस एक चाय वाय कहीं पे मिल जाए तो अच्छा, पर यहाँ पर कुछ खाने पीने के लिए दिख नहीं रहा है मुझे, तो चाय वगैरह कुछ भी नहीं है यहाँ पे। लीजिए, ये आधे घंटे की देरी से हम पहुंच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन Purna जंक्शन पे। यहाँ पर हमारा अराइवल था 8:10 का, हम पहुँचे हैं 8:40 के 35 मिनट के करीब। और अभी यहाँ पर हमारा 5 मिनट का हॉल्ट है। अभी भाई यहाँ पर सबसे पहले अपने को नाश्ता ढूंढना है। सुबह से उठा हूँ, नाश्ता नहीं किया हूँ। उठा क्या मतलब सोया ही नहीं हूँ मैं तो। अभी कहाँ पर नाश्ता, हाँ आगे मिल गया नाश्ता। ये रहा नाश्ता, वड़ा समोसा भजिया सब मिल जाएगा इधर।
क्या दो?
वड़ा दे दो,
ये वाला मेंदू वड़ा,
मेंदू वड़ा,
चटनी डालू ना? चटनी।
हाँ दोनों डालो।
तीन प्लेट क्या तुम्हें? इडली वड़ा।
ये तो अपना नाश्ता मिल गया अपने को, और जब नाश्ता करते देखते हैं टेस्ट कैसा है। मतलब एक छोटा सा एड ब्रेक लेके मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मुझे एक सब्सक्राइबर ने एक गिफ्ट भेजा है मुझे। सो नम जेम्स की तरफ से मुझे एक नायाब गिफ्ट आया है, चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये गिफ्ट भेजा है नम जेम्स ने। सो ये 4 जेम स्टोन मुझे मिले। I think ये है अगाटे है, उन्होंने सब नाम के साथ भेजा, मुझे इतना नॉलेज नहीं है बट उन्होंने नाम के साथ भेजा है। तो ये है अगाटे, जिसका इस्तेमाल अच्छे तेज़ दिमाग और अच्छे लक के लिए इसे पहना जाता है। और भी इसके कई फ़ायदे हैं जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। जिसका ज़ोडिएक साइन जेमिनी है, ये उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। लेब्राडोराइट ये पॉजिटिविटी और अच्छे हेल्थ के लिए होता है, तो ये भी एक है। Then उसके अलावा ये है पर्ल, ये तो मोती तो हर कोई जानता है, ख़ास तौर पे जून में पहनने वाले लोग के लिए अच्छा है। और उसके बाद ये है फिरोज़ा लास्ट वाला, जो कि ब्रेसलेट वगैरह में लगा के पहना जा सकता है। ये दिसंबर में पैदा हुए लोगों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, ऐसा सुना है। और ये गिफ्ट मुझे मिला है नम जेम्स की तरफ से, सो शुक्रिया भाई। सो ये सारा उनका डिटेल है, मैं पूरी डिटेल्स आप चाहो तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इनके डिटेल्स और इनके सारे फ़ायदे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। सो बहुत बहुत धन्यवाद।
नंतर येतो बाबा, घरात नाही.
अब ये जो सारा रूट है सारा नॉन इलेक्ट्रीफाइड है, तो यहाँ पर हर जगह डीजल ही दिखेगा, डीजल लोको ही दिखेगा। ये एल्को लोको, एल्को लोको गुंतकल।
अभी जो हमारा अगला स्टेशन है वो है huzur sahib nanded, जो कि अभी बस आने ही वाला है, प्लेटफॉर्म का इंतज़ार है। वहाँ पर गेट पे बहुत ज़्यादा गर्दी है, इसलिए मैं फ़िलहाल अराइवल यहीं से दिखाऊंगा, बाद में हम प्लेटफॉर्म पे उतरेंगे। तो huzur sahib nanded जो है वो है सिखों का बहुत बड़ा धर्मस्थल है, because माना जाता है कि सिखों के जो 10वें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जी, उनकी समाधि यहाँ पर है। और जो उनके 5 तख्त है, जिसमें से एक तख्त यहाँ पर है जिसमें सचखंड कहते हैं। तो ये आ गया स्टेशन, काफ़ी लोग उतरने वाले और मुझे चढ़ने वाले भी काफ़ी लोग दिख रहे हैं यहाँ पे। सो वक्त से 50 मिनट की देरी से हम पहुँच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन huzur sahib nanded, जिनकी डिटेल तो मैंने आप लोगों को अंदर ही बता दिया था। बस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पब्लिक यहाँ पर उतरी है, ऑलमोस्ट ट्रेन खाली हो रही है, लेकिन चढ़ने वाले लोग भी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। देखो स्लीपर का हाल देखो, जितने लोग उतरने वाले उतने चढ़ने भी वाले हैं वहाँ पे। एसी में फिर भी थोड़ा कम है। तो ये रहा huzur sahib nanded स्टेशन, यहीं से बाहर निकल जाओ यार। मैं तो खाने पीने की चीज़ें यहाँ पर नहीं मिलेगी, because यहाँ पर मैंने कहीं भी स्टॉल नहीं देखा हूँ कि खाने पीने का कहीं पर भी स्टॉल लगाओ। सो वहाँ पर एक स्टॉल दिख रहा है मुझे खाली बस, बाकी ऐसा चाय वगैरह भी दिख रही नहीं, कोई बेचने वाला, कोई वेंडर वेंडर कोई भी नहीं है यहाँ पे। लगभग 15 मिनट के हॉल्ट के बाद फाइनली हमारी ट्रेन huzur sahib nanded स्टेशन से डिपार्चर ले रही है। स्टेशन तो आपकी साफ़ सुथरा अच्छा दिख रहा है यार, बाकी दुकान वगैरह कुछ भी नहीं, कुछ भी शॉप नहीं खाने पीने के लिए, कुछ भी नहीं है।
वो पिछले 15 मिनट से हमारी ट्रेन यहाँ पर लूप लाइन पे खड़ी है। शायद सामने से कोई क्रॉसिंग है कि क्या है पता नहीं, कुछ भी नहीं था यार, बेकार में खड़ा करके रखा था। 15-20 मिनट से यहीं खड़ी थी ट्रेन। और सामने छोटा सा गांव दिख रहा है, ठंडी हवा चल रही थी यहाँ पे, अच्छा लग रहा था यहाँ पे। अरे दोस्त,
అంటే ఇక నాకు ఇది అయిపోయినట్టు అయిపోయింది. మీ ఇద్దరు అమ్మాయి ఎలా వస్తారు నాకు అదే అనిపిస్తుంది.
फ़िलहाल हमारी ट्रेन लगभग 2 घंटा देरी से चल रही है। अभी जस्ट मुदखेड जंक्शन क्रॉस हुआ है और उसके बाद अभी हम लोग आगे बढ़े हैं। huzur sahib nanded से लेके मुदखेड का जो रास्ता है वो हार्डली 28 किलोमीटर का, जिसको हम लोग ने लगाया है 1 घंटा 25 मिनट, जिसकी वजह से हमारी ट्रेन अभी 2 घंटा डिले हो चुकी है। अभी सिंगल ट्रैक है, धीरे धीरे चल रही है जर्नी, अब धीरे धीरे बोरिंग होती जा रही है। बाकी नज़ारे खूबसूरत है, ये देखिए। पहले ये एक्चुअली मीटर गेज ट्रेन चला करती थी इस पर, फिर उसको धीरे धीरे ब्रॉड गेज कर दिया गया है, बट अभी भी ये नॉन इलेक्ट्रीफाइड रूट है। सो लीजिए, हम पहुंच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन धर्माबाद पे। ये हमारा महाराष्ट्र का आखिरी स्टेशन है, इसके बाद सीधा तेलंगाना स्टेट शुरू हो जाएगा और अगला स्टेशन जो है वो है निज़ामाबाद। और यहाँ पर हमारा पहुँचने का टाइम था 10 बजे का और हम पहुँचे हैं 1 बजे। लगभग 3 घंटा हमारी ट्रेन देरी से चल रही है। अगर बात करूँ इस ट्रेन के किराए की तो मुंबई से लेकर सिकंदराबाद तक अगर आप स्लीपर में ट्रैवल करते हो तो आपको पे करना पड़ेगा 445 रुपये। अगर थर्ड एसी में ट्रैवल करते हो तो उसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे 1200 रुपये। सेकेंड एसी का 1700 और फर्स्ट एसी का 2900 के करीब आपको पे करना पड़ेगा।
बाकी जर्नी यार बहुत स्लो हो गई है, अभी 3 घंटा डिले चल रही है। ये ट्रेन को कुछ भी प्रायोरिटी नहीं मिल रही है, बार बार कहीं ना कहीं रुक जा रही है, कहीं ना कहीं लूप लाइन पे बार बार चली जा रही है। तो फिर स्पीड भी देखो इतनी ही चल रही है। मुझे नहीं लगता Jalna के बाद से ट्रेन ने 100 की स्पीड पकड़ी भी नहीं है, 100 छोड़ो 90 भी नहीं पकड़ी है। मेरे को लगता है बस ऐसी ही चल रही है ट्रेन। लोग सो के उठ गए लेकिन स्टेशन बस एक या दो ही पार हुआ है। तो अब जो हमारा अगला स्टेशन है वो है निज़ामाबाद, जो आएगा हैदराबाद तेलंगाना में, और फिर वहीं से हमारी तेलंगाना की जर्नी शुरू हो जाएगी महाराष्ट्र को। बस आखिरी सलाम आज के लिए। सो वक्त से 3 घंटे की देरी से हम पहुंच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन निज़ामाबाद पे। बहुत ज़्यादा लाउड है यहाँ तो। यहाँ पर हमारी ट्रेन का सिर्फ 2 मिनट का हॉल्ट है। अभी वक्त हो रहा है 2 बज रहा है, भूख लग रही खाने का, लेकिन खाना कहीं भी अवेलेबल दिख रहा नहीं है। ये कुछ इस तरीके का स्टेशन है, काफ़ी पब्लिक यहाँ भी उतरी है और खाना तो कहीं दिख रहा नहीं है। और जो गाड़ी में जो खाना आ रहा है ट्रेन के अंदर वो भी इतना कुछ अच्छा नहीं खाना आ रहा है। अभी यहीं पर ही कहीं पर ढूंढना पड़ेगा, वैसे दिख तो नहीं रहा है कुछ। सोचा था हैदराबाद उतरूंगा, सिकंदराबाद उतरूंगा, वहाँ की बिरयानी खाऊंगा, बट टाइम इतना हो गया कि अब यहीं से कुछ खाना पड़ेगा और यहाँ पर मिल भी नहीं रहा है। तो खाने की बहुत दिक्कत है यहाँ पे, ट्रेन में खाना वगैरह सही से मिल नहीं रहा है। जो मिल रहा है वो भी इतना कुछ खास नहीं है। 100 रुपये में वेज बिरयानी बेच रहे हैं, वो भी सब लोकल बाहर से कहाँ से आए हैं। IRCTC का कोई साइड पेंट्री नहीं है, कोई IRCTC का कोई स्टाफ नहीं है, कुछ नहीं है, बस लोकल लोग चल रहे हैं, बस वही चल रहा है, वही पानी बेच रहे हैं, वही लोग खाना बेच रहे हैं, चाय बेच रहे हैं। ये देखो, ये कौन सी पता नहीं कौन सी कंपनी की बोतल, पानी की बोतल बेची जा रही है, एक्वा केयर। और ये कौन सी है, रोकोको। ये देखो इसके अंदर है रोकोको करके कोई है, 20-20 रुपए में ये बेची जा रही है। रेल नील नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है यहाँ पे।
ये अभी हम लोग पहुंचने वाले हैं कामारेड्डी स्टेशन और उसके जस्ट बाहर का ये कुछ नज़ारा इस तरीके का। बाकी यहाँ पर मौसम अच्छा हो गया यार, हवा चल रही है, धूप भी नहीं है। हाँ ये आ गया स्टेशन। यहाँ तो बोर्ड भी नहीं लगा है। हाँ इधर है। अच्छा स्टेशन है, खुला खुला स्टेशन है एकदम। 3 घंटा 26 मिनट की देरी से हम पहुंच चुके हैं हमारे अगले स्टेशन कामारेड्डी पे। यहाँ पर हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है, बारिश है। देखो ये इधर थोड़ी बूंदें दिख रही है, नहीं दिख रही है, चलो जाने दो, वैसे हो रही है। तो यहाँ पर हमारा सिर्फ 2 मिनट का हॉल्ट है और फिर बस यहाँ से निकल पड़ेंगे। जर्नी बहुत धीरे हो गई है, 2.5 3.5 घंटा डिले चल रहे हैं हम लोग। बाकी स्टेशन देखो यार, खूबसूरत सा स्टेशन है, छोटा सा है पर अच्छा लग रहा है स्टेशन। ये रही हमारी ट्रेन। एक गुदूर के रेक इसके साथ में शहर होते हैं। तो कामारेड्डी की बात करूँ तो ये आता है हैदराबाद डिवीज़न में और इसे ऑपरेट करता है South Central Railway. Number of platform की बात करूँ तो मेरे ख्याल से 3 ही दिख रहे हैं मुझे, 3 एक्चुअली में 3 है, 3 प्लेटफॉर्म है। तो एक जोक दिखाता हूँ आप लोगों को। देखो ये हुसैन सागर जो हमें मिली थी कल्याण जंक्शन पे, वो हैदराबाद पहुंच भी चुकी है 11 मिनट के डिले के साथ में। पहुंच तो गई है, इनफैक्ट वहां से वो निकल भी चुकी है। रुको कहाँ गया, ये है, ये देखो हैदराबाद पहुंच के वो हैदराबाद से निकल भी गई है, बेगमपेट भी पार कर चुकी है और अभी तक हम सिकंदराबाद पहुंचे ही नहीं है। अभी सामने आने वाली है देवगिरी एक्सप्रेस। तो देवगिरी एक्सप्रेस और दूसरी देवगिरी एक्सप्रेस का आमना सामना होने वाला है। वो सिकंदराबाद से आके मुंबई की तरफ जा रही है और हम तो मुंबई से अब सिकंदराबाद पहुंचने वाले हैं।
दोस्तों ट्रेन की जर्नी इतनी बोरिंग हो गई है ना अभी, मैं भी सो गया था, अभी जस्ट सो के उठा हूँ। और जब मैं सो रहा था तब मिर्ज़ापल्ली क्रॉस हो चुका है, मैं आप लोगों को दिखाने वाला था पर वो क्रॉस हो चुका है। अब जो अगला स्टेशन है अब वो डायरेक्ट सिकंदराबाद ही आने वाला है और अभी तक हम लोग पहुँचे नहीं। और अभी अभी हमारी ट्रेन फ़िलहाल 4 घंटा डिले चल रही है, 4 घंटा देरी से चल रही है। यानी जब मैं सोया था तब तक तो 3 घंटा थी, अब 4 घंटा हो गई है। तो हमारे साथ है ना हमारे 2 को पैसेंजर है जिनके साथ थोड़ी बातचीत कर रहे थे, काफ़ी बड़े पैसेंजर्स लोग हैं। एक ये आपका नाम बताओ?
अफरा।
अफरा। और उनका नाम क्या है जो अभी क्या मांग रहे थे, कैंडी मांग रहे थे ना, क्या नाम उनका?
हाँ, आयमन।
क्या?
आयमन आयमन।
अहमन। ये बोर हो रहे हो आप, है ना?
हाँ, बहुत बोर हो रहे।
मेरे को सिखा रहे थे ना, तुम क्या सिखा रहे थे? नमस्ते कैसे करते हैं बताओ, मराठी में कैसे करते हैं, क्या बोलते, क्या बोलते मराठी में?
से ऐसे करते। क्या? मराठी में वो नमस्ते बोलते।
गुजराती में
गुजराती में ये अच्छा, जेठालाल जय जिनेंद्र।
जेठालाल। और तेलुगु में?
तेलुगु में नहीं आता।
और तमिल।
तमिल में वड़कम वड़कम।
और अपने इस्लाम में कैसा बोलते हैं?
अस्सलाम वालेकुम।
माशाल्लाह। तो देखें टैलेंटेड बच्चे लोग यहीं पर ही बैठे थे, टाइम पास कर रहे थे। आप कहाँ से चढ़े हो?
Nanded.
कहाँ से?
Nanded Nanded.
Nanded. अच्छा ना, अच्छा नांदेड़ से चढ़े हो, ठीक है ठीक है। चलो फिर अभी हम लोग का स्टेशन आने वाला है, हम लोग उतरने वाले, तो सोचा इन लोगों से थोड़ा सा बातचीत की जाए। चलो बाय बाय कर लो,
बाय।
बाय करो,
बाय करो।
ऐसा हाथ हिलाओ।
<laughs> तो लीजिए फाइनली 880 किलोमीटर की जर्नी फाइनली पूरी करके हम पहुंच चुके हैं सिकंदराबाद हमारे फाइनल स्टेशन पे। यहाँ पर हमारी ट्रेन का अराइवल था 2:45 और हम पहुँचे 6:15 पे। लगभग 3.5 घंटा हमारी ट्रेन लेट पहुँची है। अक्सर करके ट्रेन 1 से 2 घंटा लेट ही पहुँचती है, बट आज थोड़ा ज़्यादा ही लेट हो गई ट्रेन। सो ट्रेन जर्नी की बात करूँ तो जर्नी ठीक ठाक रही, Nanded तक बहुत अच्छी थी और Nanded के बाद में ट्रेन लेट होना चालू हो गई, स्लो हो गई। खाना पीना वगैरह आप साथ में दे के चलिएगा, because train में खाना वगैरह कुछ नहीं मिलता है और जो भी लोकल वेंडर्स है वही लोग बेचते हैं, वो भी थोड़ा महंगा बेचते हैं, तो वहाँ से लेना भी अवॉइड करेगा। बाकी ट्रेन की साफ़ सफाई की बात करूँ, ट्रेन काफ़ी साफ़ सुथरी थी, आके साफ़ सफाई करके भी गया, आप लोगों ने देखा। बाकी लॉन्ग रूट है, थोड़ा घूम के आती है। अगर आप लोगों को घूम फिर के आना है तो ये ट्रेन सही है। अगर डायरेक्ट जल्दी है, टाइम नहीं है, तो हुसैन सागर मुंबई एक्सप्रेस, हैदराबाद एक्सप्रेस या फिर कोणार्क एक्सप्रेस आप प्रीफर कर सकते हो। बाकी अगर Nanded वगैरह वो साइड से घूमते हुए आना, aurangabad होते हुए आना है तो फिर ये गाड़ी बेस्ट है आप लोगों के लिए, बट हर बार थोड़ी सी डिले हो जाती है। बाकी खाना पीना तो मैंने आप लोगों को बताया कि लेके चलिएगा। और बाकी अगर आप लोगों को और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आप लोगों को जवाब ज़रूर दे दूँगा। तो चलिए मैं आप निकलता हूँ यहाँ से। आप उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पे नए हो तो फिर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा के जाना। तो चलिए बहुत जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। टिल then आप लोग अपना ख्याल रखिए और अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए।
संख्या 1 2 7 4।